जय श्री कृष्णा दोस्तों, bssharmafamily में आपका स्वागत है। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन देखिए हर मनोकामना पूर्ति के लिए उपाय किया जाता है, क्योंकि महाशिवरात्रि का दिन ही इतना श्रेष्ठ होता है, देवों के देव महादेव का दिन माना जाता है। इस दिन अगर आप विवाह के लिए व्रत करते हैं, उनका पूजन करते हैं, तो निश्चित ही आपके विवाह के योग बनते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको महा उपाय बताने वाली हूँ। इस उपाय को करने से आपको 100% अगर विवाह में कोई रुकावट आ रही है, अड़चन आ रही है, तो वो भी दूर होगी। साथ ही साथ विवाह के अच्छे प्रपोजल भी आएंगे। जिनके विवाह में कोई ना कोई अड़चन या बनता बनता कार्य रुक रहा है तो उसको अवश्य ही लाभ मिलेगा। दोस्तों, साथ ही साथ में मनोकामना पूर्ति के लिए आपको एक ऐसा उपाय बता रही हूँ, अगर आप सच्चे भाव से इस उपाय को करेंगे तो निश्चित ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, उसे जानने से पहले जो पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे होते हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, शिवरात्रि भगवान शंकर और, और माता पार्वती के विवाह का दिन माना जाता है। इस दिन देखिए चार पहर की पूजा होती है, मतलब सुबह के समय के भी चार पहर होते हैं और रात्रि के भी चार पहर होते हैं। आप वैसे तो रात्रि का विशेष महत्व बताया गया है, लेकिन अगर आप दिन में भी चार पहर की पूजा करते हैं तो निश्चित ही आपको लाभ मिलता है। दोस्तों, अगर आप सच्चे मन से भगवान शंकर पर चारों पहर में अगर एक लोटा जल भी अर्पित करते हैं तो निश्चित ही आपकी मनोकामना पूरी होती है। दोस्तों, सबसे पहले देखिए जिनके विवाह में चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो, अगर विवाह में रुकावट आ रही है या कोई ना कोई अड़चन आ रही है, बनता हुआ बनता मतलब, अ, काम रुक रहा है, मतलब आपकी बात पक्की हो रही है लेकिन कोई ना कोई विघ्न आ जाता है, कोई ना कोई मतलब या तो आपको घर पसंद नहीं आ रहा, घर पसंद आता है तो लड़का पसंद नहीं आ रहा, अगर ऐसी दुविधा हो रही है, कोई भी अड़चन आ रही है, तो इस उपाय को आप अवश्य ही करके देखिए। दोस्तों, शिवरात्रि के दिन देखिए पंचामृत से आप मतलब भगवान शंकर का पूजन अवश्य करें। साथ ही साथ जो भी आपके पास पूजन सामग्री है, रोली मोली, बेलपत्र, धतूरा, मतलब वो चीज़ तो आपको लेनी है। साथ ही साथ जो आपने पंचामृत मतलब बनाया है उसमें आपको केसर अवश्य ही डालना है। अगर मतलब विवाह में कोई अड़चन आ रही है तो आपको केसर अवश्य ही मिलाना है। साथ ही माता पार्वती के लिए देखिए सिंगार, सिंगार में आपको एक मेहंदी की कीप अवश्य ही रखनी है। मतलब आप बाकी चीज़ें रखें लेकिन मेहंदी की कीप आपको अवश्य रखनी है। और माता पार्वती के लिए एक लाल चुन्नी और भगवान शंकर के लिए लाल या पीली स्वापी अवश्य ही लेनी है। देखिए इन सभी सामग्री को लेकर आप मतलब शिवालय जाएं, वहाँ पर आप पूरब की तरफ मुंह करके, आपका मुंह पूरब या उत्तर की तरफ होना चाहिए पूजा करते समय, और इन सामग्री को रखकर सबसे पहले तो आपको अपनी मनोकामना आंखें बंद करके हाथ जोड़कर भगवान शंकर का ध्यान करके आपकी जो मनोकामना है उसको बोलना है।
दोस्तों, उसके बाद अगर आप मतलब जैसे शिव जी का पूजन कर रहे हैं, शिवलिंग में पंचामृत धूप दीप, मतलब उनकी आरती करने के बाद आपको लास्ट में जो बेल पत्र होते हैं उसके 21 पत्ते लेने हैं। अगर, अगर पॉसिबल हो तो उन पत्तों पर आपको सफ़ेद चंदन से ओम या ओम नमः शिवाय, या तो सिर्फ ओम लिखें या फिर ओम नमः शिवाय कहते हुए आपको 11 या 21 पत्ते मतलब शिवलिंग पर अर्पित करने हैं। और लास्ट में देखिए, जब हम नंदी जी पर अपनी मनोकामना बोलते हैं तो बहुत शीघ्र वो पूरी हो जाती है। तो नंदी जी के कान में आप अपनी मनोकामना, मतलब विवाह के लिए जो भी अड़चन आ रही है या विवाह के लिए, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो, उनके कान में अपनी मनोकामना अवश्य बोले। और जो आपने चुन्नी और स्वापी ली है, आपको भगवान शंकर का और माता पार्वती का गठबंधन अवश्य ही करना है। आप गठबंधन में देखिए एक सुपारी रखकर भी मतलब गांठ लगा सकते हैं, या फिर थोड़े से अक्षत यानी चावल और एक रुपये का सिक्का रखकर, या सिर्फ चावल रखकर भी आप मतलब भगवान शंकर का और माता पार्वती का गठबंधन करें। मतलब चुन्नी आपको माता पार्वती पर चढ़ानी है और स्वापी भगवान शंकर पर चढ़ानी है और उनसे अपने विवाह के लिए प्रार्थना करनी है। जो भी आपकी दिक्कत आ रही है, चाहे विवाह में रुकावट आ रही है या फिर योगी नहीं बन रही या फिर अच्छे रिश्ते नहीं आ रहे, मतलब जो भी विवाह की दिक्कत आ रही है उसके लिए आपको प्रार्थना अवश्य करनी है। और माता पार्वती पर जो आपने श्रृंगार अर्पित करा है उसमें से आपको मेहंदी प्रसादी के तौर पर लेनी है। देखना आपके बहुत ही शीघ्र विवाह के योग बनेंगे। दोस्तों, उस मेहंदी को आप अपने हाथों पर चाहे एक बिंदी ही सही लेकिन लगाए अवश्य, उसको प्रसादी के रूप में रखना है। साथ ही साथ दोस्तों, इस दिन अगर आपको बैल मिल जाए, बैल अगर वो मिल जाता है तो आप उसको हरा चारा अवश्य ही खिलाएं। अगर आपको बैल नहीं मिलता तो आप गौ माता को इस दिन हरा चारा या रोटी में थोड़ी सी हल्दी और गुड़ रखकर अवश्य ही खिलाएं। अगर आप गाय माता को खिला रहे हैं तो रोटी खिला सकते हैं। अगर आपको बैल मिल जाता तो आप उस दिन हरा चारा अवश्य ही खिलाएं। दोस्तों, जब भी हम अपनी मनोकामना नंदी को बोलते हैं या नंदी जी को उस दिन हरा चारा खिलाते हैं तो आपकी जो मनोकामना होती है वो अति शीघ्र पूरी हो जाती है। तो दोस्तों, इस दिन आप ये उपाय अवश्य करके देखें, देखना बहुत ही शीघ्र आपके विवाह के योग बनेंगे। अगर विवाह में कोई अड़चन आ रही है तो वो भी अवश्य ही दूर होगी। दोस्तों, इस उपाय को करके जरूर देखिएगा, इस उपाय से बहुत लोगों को फायदा हुआ है। दोस्तों, अगर आपके विवाह से मतलब संबंधित मनोकामना नहीं है या कोई भी मनोकामना है, किसी भी इच्छा के लिए अगर आप इस उपाय को करना चाहते हैं तो आपको देखिए जो शिवलिंग पर जल अर्पित करना है उसमें केसर तो अवश्य मिलाना है और बेल पत्र भी आपको 21 या 11 उसमें ओम या ओम नमः शिवाय करके अवश्य चढ़ाने हैं। साथ ही साथ आपको देखिए, आपको गठबंधन नहीं करना है अगर आपकी मनोकामना विवाह से संबंधित नहीं है तब।
आपको उस दिन बैल को हरा चारा या गौ माता को रोटी थोड़ी सी गुड़ और हल्दी के साथ अवश्य खिलानी है। अगर आप गाय को हरा चारा खिला रहे हैं तब भी आप गुड़ में थोड़ी सी एक चुटकी हल्दी अगर डालकर गौ माता को खिलाते हैं तब भी आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होती है। दोस्तों, इसके साथ जो भी आपकी मनोकामना है, चाहे विवाह के लिए है, चाहे कोई भी मनोकामना है, अगर इस दिन 108 गोलियां ओम नमः शिवाय कहते हुए अगर आप मछलियों को खिलाते हैं या फिर किसी नदी या तालाब में डालते हैं तो निश्चित ही आपकी मनोकामना पूरी होती है। दोस्तों, आप मनोकामना के लिए या फिर विवाह के लिए इस उपाय को अवश्य करके देखिए, आपको निश्चित ही लाभ मिलेगा। खासकर जो 108 गोलियां हैं मछलियों को डालना है, वो आप किसी एक्वेरियम में भी डाल सकते हैं। देखना जितनी भी रुकावटें आ रही हैं आपके विवाह के लिए, चाहे कोई भी मनोकामना के लिए, आप इसको करके जरूर देखें, आपको हंड्रेड वन परसेंट लाभ मिलने वाला है। इतना मतलब चमत्कारी उपाय मैंने आप, आपके साथ शेयर किया है, क्योंकि इससे ना बहुतों को लाभ हुआ है, इसीलिए मैंने आज आपके साथ शेयर करा है। तो इसको आप ज़रूर करके देखिए। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी, हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर अवश्य करें। अगर आपको कुछ समझ ना आया हो तो आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। दोस्तों, ये बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली उपाय मैंने आपके साथ शेयर कर रहा है। किसी भी मनोकामना के लिए या किसी भी परेशानी से अगर आप जूझ रहे हैं, परेशान हैं, चाहे कर्जे के लिए, चाहे किसी बीमारी से, तब भी इस उपाय को करके जरूर देखिएगा, आपको निश्चित ही लाभ मिलेगा। आप सभी को जय श्री कृष्णा।